So friends welcome back to my channel तो आज दोस्तों मैं ISO करने वाला हूँ किस बारे मैं बात करूँगा जा तो सबसे पहले है जोस्तो अगर आप मेरे चैनल में पहले बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा जिससे की आपको तो वीडियो हमेशा मिलता रहे और बेल आइकन दबा दीजेगा जिससे कि आपके पास वीडियो का नोडिविकेशन हमेशा जाता रहे ठीक है तो आईए शुरू करते हैं तो सबसे पहले तो ना ओला चलाने के लिए हम लोगों के पास एक कार होनी चाहिए अगर आपके पास क कोई कार है तो डिपेंड करता है कि वो कार कितनी पुरानी है कि अगर हम लोग अपनी जैसे सबस्पोज मेरे पास कार है और हमको अपनी कार उला सेटेश करने है तो मेरी चाहिए अगर तीन साल के उपर की मेरी गारी है तो मेरी गारी न, commercial, अगर हम करवा भी लेते हैं तो उसके बाउजूद ओला से attached नहीं होगी, पहली चीज़ तो यह Second यह कि अगर हम लोगों को पास कारी नहीं है दोस्तों तो फिर हम लोगों को नई गारी निकालनी पड़ेगी इस टाइम तो भी मैंने आ रहाता है लगनों मैंने सेंट्रों भी देखी वो भी मिनी में चल जाएगी इसके अलावा अगर दोस्तों हम लोग बात करते हैं कि हमें प्राइम चलानी है तो प्राइम का न दोस्तों अपना अलगी प्रॉफिट होता है वो कैसा मैं आपको बताता हूँ देखे प्राइम गाड़ी मतलब की अपनी प्राइम में कौन गों सियाती जिसमें डिगगीया होती है अब जैसे कि मानकि चली मारूत्री की डिजायर हो गई Honda की Amaze हो गई, Hyundai की Accent हो गई, Hyundai की Aura हो गई, Tata की Tiger हो गई Tata की Jest सबसे पहले काफी चलती थी, बट Tata की Jest जो है वो आना बंद हो गई है तो इसकी वज़े से Jest को हम लोग हडा देते हैं अभी, क्योंकि वो आ ही नहीं रही है तो प्राइम गारी के अपने अलगी फायदे होते हैं सबसे पहला उसमें दो कैटेगरिया मिल जाती है, Mini की और प्राइम की तो जो Mini का बिल होता है वो प्राइम से कम आता है तो अपना यह जो प्राइम का बिल हुआ एक तो वो Mini से जादा हुआ अपने पास दोनों कैटेगरिय मिल गें, Mini की और Prime की भी अपने दोनों खो ली तो हम लोगों को दोनों कैटेगरी की booking मिलेगी सबसे अच्छी चीज़ अगर हम लोगों को प्राइवेट बुकिंग करनी है दोस्तों तो प्राइवेट बुकिंग में सबसे सही क्या होता है कि अगर हम लोग किसी भी कश्टमर के पॉइंट ओफ यू से देखेंगे न तो सपोज आप अपनी बात ले लिजे कि अगर आपको अपनी आपको जो है वो गई तो प्राइम गारी लेते है मेरे हिसाबसे तो ज्यादा अच्छा है अगर आपको आउटेस्टेशन करनी है अगर आपको अई वान्ते मил चलना है तो आप नौर्मल ये व्यक्वेगनार ले सकते है व्यक्वे काड़ी अच्छा है मेरे इसाब से आप जो है प्राइम लिजे वह ज्यादा बेस्ट होती है अब बात करते हैं दोस्तों ना डॉक्यूमेंट्स की या नही गारी की तो सबसे अगर नही गारी की बात करते हैं पुरानी का तो मैंने आपको बता दिया दोस्तों हम लोग नही गारी पर नही गारी के लिए दोस्तों क्या करना पड़ेगा सब सह पहले तो हम लोगों को गारी एक लेनी पड़े जाते अब आप फुल कैश में लेता है आप की मदह दोफ की बज़ट के ओपर supervised करते है तो नही जितना ज्यादा एक्टिव होगा डॉक्यमेंट्स उतनी ही जल्दी मिल जाएंगे ठीक है दोस्तों तो मानगे चलिए कि 20 दिन में हम लोगों को डॉक्यमेंट्स आ गए अब डॉक्यमेंट्स आने के बाद हम लोगों की गारी है commercial हो गई नई गारी हमने ले ली commercial है वो और उसके documents भी अपने पास आ चुके है अब हमको करना गया है तो हम लोगों को ना जैसे मानगे चलिए हम कानपुर की बात ले ले हैं हम लखनों की बात ले ले हैं दिल्ली की बात ले ले कहीं के भी अब को सब्सक्राइन जाओ साथाद लेकि बात ले ले लेक अब को कानपुर में गारी तो कानपुर में आपको ओ ओ्ला ऑफिस देखना है घ्र शेहर में ख़ा में पहल दोस्तों होता ही है तो हो अब आपको documents क्या क्या लेके जाने है documents आपको वह लेके जाने है जो आपके car के आए होंगे मतलब की car की RC, car की insurance उसके बाद जो है car की RC, car की insurance और जो अपना permit आता है अगर आपने पूरे all India का permit ले रखा होगा तो all India का permit ले लिजेगा second जो है अगर आपका all यूपी का है तो अपना all यूपी का ले करके सीधे आप जाएंगे ola office ये अपने होगा गारी के documents अब बात करते हैं दोस्तों की driver के क्या documents लगते हैं तो इसमें depend ये करता है दोस्तों के गारी आप खुद चलाएंगे या किसी driver से चलवाएंगे अगर द license में मैं आपको एक चीज बता दू दोस्तों driving license ना अगर आपका normal heavy नहीं है normal LMV वाला है तो उससे आप commercial cap चला सकते हैं ऐसा rule आ गया था तो ज्यादत लोग न उस पर जो है cap चला रहे हैं मैं खुद भी चला रहा हूं LMV license पर ठीक है तो अभी एक actual अभी मुझे एक ना एक बार चेकिंग में भी रोक लिया गया था तो उन्होंने मुझे पूछा था कि गाड़ी आपके नाम है हमने का हाँ मेरे नाम है तो उन्हों का मुझे license दिखाया तो उन्हों का ठीक है जो हमने का से चला सकते हैं LMV पर license करते हैं हाँ अगर खु से कि वो आपके account Ola के account से attach करते हैं जब कभी online payment आता है जैसे मेरी कल वाली वीडियो में मैंने दिखाया था आपको कि मेरा online payment हो गया तो वो आला payment जो है आपके Ola account से आपके account में transfer करने के लिए आपका वो account लगता है ठीक है अब अगर in case दोस्तों आपको ना किसी driver से गारी पड़ेगा कि यह जितने documents मैंने आपको बता है DL छोडगे वो सारे आपके लगेंगे इकार के सारे लगेंगे आपके pencard अधारकार यह सारा लगेगा उसके अलावा जिस से आपको गारी चलवानी उस भाई के documents में आपको pencard अधारकार और उनका DL यह तीन चीजे आपको चाहिए इसके अलावा आपको एक चाहिए character certificate जो कि अगर हम कानपूर की बात करें तो SSP office के पास कशहरी के पास SSP office है वहाँ पर बनता है ठीक है तो हर district का अपना अलग वो होता है कशहरी पास वो बन जाता होगा character certificate तो वो हो गया मतलब वो character certificate जरूरी होता है चाहिए ही होत ठीक है दोस्तों तो documents के बात यह हो गई आप मान के चलिए आपकी गारी लग गई है आपको खुछ चलानी तो आप जो है गारी आपके attach हो गई है आप चलाना शुरू कर सकते हैं अगर आपको किसी दूसरे भाई से मतलब अपने driver भाई से चलवानी है तो आप उससे चलवा के बाल उसके documents पर चेंज कराना पड़ेगा क्योंकि गारी मान लिजए आपने second in खरीदी है तो वह आपके नाम होई तो उसमें आपके documents लगेंगे अगर आपको चला रहे हैं पूरा पूरा वही जायेगा लेकिन जो आपकी चार साल पुरानी आप लेंगे तो भी लगेगी तो भी चलेगी लेकिन अगर आपके पास सब्वोस्स आप सोचेंगी मेरे पास कोई गारी मेरे पास कोई गारी एमाले यह आपको वेगनार है वो पांक साल पुरानी अब आप सोचेंगे है हम इसको जो है commercial करा के चलाने लगेंगे तो ऐसा नहीं है ठीक है तो मेरे हिसाप स जाके मुझसे पूछ सकते हैं मैं आपको तुरन रिपलाय करूँगा इसके अलावा जो है अगर आपको कहीं पर लगता है कि मैंने कुछ गलत बताया है तो आप वो भी मुझे बताईएगा हो सकता है मुझे कहीं पर क्योंकि हर किसी को सारी चीजे दोस्तों नहीं पता होती है तो हो सकता है मेरी कहीं पर गलती भी हो तो आप वो मुझे बता दीजेगा तो वो चीज मेरी क्लियर हो जाएगी हालागि बताया मैंने सारा कुछ सही है बाकि फिर भी क्या पता कुछ अपडेल्ट हो या मुझे नहीं पता हो मेरी जानकारी में नहीं हो तो वो है ठीक है दोस्तों तो बाकि मेरे हिसाब से आपको पता चल गया होगा अगर आपको कुछ पूछना हो तो आप कमेंट सेक्षन में पूछ लिएगा चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर लीजएगा दोस्तों जिससे की मैं आगे आपको और अची ची वीडियो देता रहूंगा और दोस्तो अगर दोस्तो आज की अर्णिंग से 3,000 रोपे लेता हूं मैं थोड़ी देर में यहां से चलेंगे कानफूल तो मेरा आज की काम हो जाएगा लोकल चलाओंगा नहीं दोस्तों क्योंकि मन नहीं हो और मन छोड़े दीजिए अस सर्दी इतनी ज़्यादा है कि मेरी यह पर आने को इच्छा नहीं थी लेकिन अपना क्या था कि वेगा दोस्तो, बाइबाइ